हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Brijesh Kumar tech पर। तो साथियों, जिन भी छात्रों का फर्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर में, यानी कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ सेमेस्टर में बैक लगी थी, तो क्या अब वो Year Back की कैटेगरी में आ जाएंगे? क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो थर्ड ईयर में, जिन्होंने मतलब कि थर्ड ईयर में फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम दिया था लेकिन क्लियर नहीं हुआ, तो और साथ ही साथ में जो फोर्थ ईयर के छात्र थे उन्होंने अपना सेकंड ईयर का एग्ज़ाम दिया था तो उनका क्लियर नहीं हुआ, तो क्या अब ये सारे छात्र Year Back की कैटेगरी में आ जाएंगे? इसके रिगार्डिंग आगे आपको डिटेल से बताने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे छात्रों का इसको लेकर मैसेज बना हुआ था। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर की लिस्ट जारी कर दी गई है, तो सभी लोग अपना अपना एग्ज़ाम सेंटर देख सकते हैं इवन सेमेस्टर के लिए। और ये लिस्ट आपको कहाँ से मिलेगी आगे आपको बताने वाला हूँ। बाकी चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि AKTU के रिगार्डिंग हर इंपॉर्टेंट अपडेट तुरंत इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। और हम अगर आपको कुछ भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन, कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। और हमारा टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी हर पीडीएफ फॉर्मेट में जो भी अपडेट होती है वहाँ प्रोवाइड करा दी जाती है। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि यह सर्कुलर 10 तारीख को जो है जारी किया गया था, लेकिन कुछ छात्रों का भी इसके रिगार्डिंग पता नहीं था, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये सर्कुलर यहाँ पे आपको कहाँ से मिलेगा ये भी, ये भी आपको आगे बता दूंगा। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं 27 मई 2024 से 29 जून 2024 तक यहाँ पे एग्जाम चलने वाले हैं, ठीक है। टेंटेटिव बताया गया है। बाकी एग्जाम डेट मैं बता दूं कि 22 तारीख यहाँ पर एग्जाम डेट है अभी तक की, लेकिन इसको आगे एक्सटेंड किया जा सकता है, 25 किया जा सकता है, उसके बाद में 30 तक भी ये जा सकता है। लेकिन रिकमेंड यही करूँगा कि 22 तारीख ही आप अपने सारे एग्जाम को जो है फिलअप कर लें, ठीक है। तो देखिए ये आपको पूरी जो लिस्ट है एग्जाम सेंटर के रिगार्डिंग में ये आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड करके अपना अपना देख सकते हैं। हम यहाँ पर बात कर लेते हैं अपना Year Back को लेकर कि Year Back को लेकर यहाँ पर क्या माजरा है। देखिए दोस्तों, जो भी छात्र थर्ड ईयर के हैं, थर्ड ईयर के यानी कि जो सिक्स्थ सेम के छात्र हैं, तो फर्स्ट सेम या फिर सेकंड सेम में अगर उन्होंने एग्ज़ाम, कोई भी अगर उनकी बैक लग गई है, एग्ज़ाम दिया था उसमें बैक लग गई है, और साथ ही साथ में जो फोर्थ ईयर के छात्र हैं, फोर्थ ईयर के एट्थ, एट्थ सेमेस्टर के छात्र हैं, जिन्होंने थर्ड यानी कि जिन्होंने थर्ड सेम या फिर फोर्थ सेम का एग्ज़ाम दिया है और उनकी बैक लग गई है, तो क्या उनका Year Back लगेगा या फिर नहीं लगेगा? तो मैं आपको बता दूं, देखिए मैं जो भी आपको बताने जा रहा हूँ ये मेरा अपना खुद का पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है, ये कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है, मैं आपको पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूँ यहाँ पर कि अगर आपकी बैक लग गई है दोबारा से तो आप Year Back की कैटेगरी में आ रहे हो, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। Year Back एक्चुअल में लगेगी तो देखिए मैं आपको बता दूं कि Year Back एक्चुअल में लगेगी या फिर नहीं लगेगी, तो इसमें मेरा विचार ये है कि Year Back नहीं लगेगी, क्योंकि देखिए, मैं आपको बता दूं कि दिसंबर के महीने में काफ़ी सारे छात्र ऐसे थे जो Year Back की कैटेगरी में आ रहे थे, ठीक है ना, लेकिन उनका Year Back नहीं लगा था। उनकी समझ रहे हो ना बात को, Year Back कैटेगरी में आ रहे थे लेकिन उनका Year Back नहीं लगा था। AKTU ने चांस दिया था कि आप लोग फिफ्थ सेम या फिर सेवन सेम का exam form भरो, ठीक है, एग्ज़ाम दो, और अगर Year Back वाला भी एग्ज़ाम वहाँ पर आपको देना होगा, अगर आप एग्ज़ाम वहाँ पर क्लियर कर लेते हो तो फिर आपका जो है ये result जारी कर दिया जाएगा फिफ्थ और सेवन सेम का, अगर आप ईयर उसका बैक का अगर result आप क्लियर कर लेते हो तो। और अगर एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाते हो तो फिर यहाँ पे आपको ये वाला result रोक दिया जाएगा फिफ्थ और सेवन्थ सेम का, ठीक है ना। तो ऐसा यहाँ पे चांस दिया गया था। अब यहाँ पर काफ़ी सारे छात्रों का इसको लेकर मैसेज बना हुआ है कि हम Year Back कैटेगरी में आएंगे या फिर नहीं आएंगे। तो देखो दोस्तों, exam form की जो लास्ट डेट है आपको मैं बता दूं कि जो वो है 22 तारीख, ठीक है। तो आप 25 ये एक्सटेंड हो सकती है, इसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, ये 25 तक जा सकता है या फिर 30 तक भी ये जा सकता है, ठीक है। तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अभी आप कम से कम 18 से 19 तारीख तक वेट कर लीजिए, ठीक है ना। हो सकता है कि AKTU कोई सर्कुलर जारी कर दे और उसमें कुछ भी कंडीशन बता दे कि हाँ ऐसे ऐसे करके यानी जो भी Year Back के छात्रों को लेकर यहाँ पे कुछ भी कंडीशन वहाँ पे बता दे, तो आप सभी का यहाँ पे क्लियर हो जाएगा डाउट, ठीक है ना। और अगर नहीं बताता है, नहीं कोई सर्कुलर जारी करता है, तो फिर आप अपना exam form भर दीजिएगा, ठीक है ना। तो अभी के टाइम पर आप यही कर सकते हैं। बाकी इसके रिगार्डिंग में तो अभी क्या ही कह सकते हैं, सर्कुलर का वेट करना पड़ेगा दोस्तों, उसके, उसके अलावा और कोई भी यहाँ पर चारा नहीं है, ठीक है ना। तो हम सर्कुलर का वेट करते हैं, आपको जैसे ही इसके रिगार्डिंग में कोई भी update आती है तुरंत आपको इसके माध्यम से अवगत करा दूंगा, ठीक है। बाकी आपको काफ़ी सारे इसके रिगार्डिंग में मैसेज आ रहे थे, तो इसलिए मैं आपको वीडियो के माध्यम से इस, अ, ये जानकारी आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।